स्वागत है आप सभी स्टूडेंट का Rakesh Mehra GK Classes के यूट्यूब चैनल पर। आज इस चैनल पर मैं आपके लिए एग्जाम से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट लेकर आया हूं, जिसमें कुछ पुस्तकें हैं और कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तित्व की उपलब्धियों के बारे में आपको बताना है, या आप कह सकते हो कि वो चर्चा में क्यों है, चर्चित व्यक्तियों के बारे में आपको बताना है। कुछ भी मान लीजिए, आपके एग्जाम की दृष्टि से ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं। आइए बात करते हैं वो कौन कौन सी पुस्तकें हैं, वो कौन कौन से चर्चित व्यक्तित्व है। सबसे पहले मैं कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें बताना चाहूंगा। देखिए, पुस्तकों के संबंध में आपने हमेशा यह ध्यान रखना है कि कोई लिस्ट नहीं बनानी कि आप उसको रटते जाएं। जो महत्वपूर्ण पुस्तकें होती है उनको ही याद रखना है। एक महीने में कम से कम 50 पुस्तकें रिलीज होती है। यदि हम वो गलती कर देते हैं तो 50-50 याद करेंगे तो कैसे काम चलेगा। बहुत सारी पुस्तकें होती है, कोई सीमा नहीं है इन चीजों की। तो हमें स्मार्ट तैयारी के तहत उन महत्वपूर्ण पुस्तकों को पढ़ना है जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट होती है, तभी हम एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। नहीं तो एंजेलिना जोली और वीर सिंघवी ये कब ऊपर नीचे आ जाए पता नहीं लगता है। इसलिए बहुत ही एहतियात बरतें और अपने दिमाग में उन बातों को ज्यादा समाहित करें जो आपके एग्जाम में आती है या जिनके एग्जाम में आने की प्रबल संभावनाएं होती है। पुस्तकें बहुत होती है। मैंने अक्सर देखा है कई स्टूडेंट क्या करते हैं, लिस्ट बना लेते हैं उसको रटते जाते हैं। ये तैयारी करने का सही तरीका नहीं होता है मेरे अकॉर्डिंग। यदि आपको लगता है तो आप इसे फॉलो कर सकते हैं। मैं यहां पर 4 पुस्तकें आपको बताने जा रहा हूं और ये 4 पुस्तकें आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। आइए, Shining Sikh Youth of India, doctor Prabhleen Singh. Doctor Prabhleen Singh नाम याद रखें। ये Shining Sikh Youth of India बाकायदा भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने इसे लॉन्च किया। Human rights and terrorism in India, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है कि ये कितनी महत्वपूर्ण पुस्तक है। ह्यूमन राइट्स, मानव अधिकारों पर और आतंकवाद के बारे में बात कर रहा है इंडिया में। सुब्रमण्यम स्वामी जी की यह पुस्तक है, भाजपा के सांसद है, कोई दिक्कत नहीं है, पूरी संभावनाएं हैं। A rude life, Veer Singhvi, Bharat के लोकप्रिय पत्रकार है वीर सिंघवी, उन्होंने ए रूड लाइफ नामक पुस्तक लिखी है। इसी तरीके से हॉलीवुड की फिल्म अभिनेत्री है एंजेलिना जोली, उन्होंने know your rights and claim them ये रखी है। तो मेरे अनुभव के आधार पर ये 4 पुस्तकें आपके आने वाले एग्जाम में आ सकती है, इस कारण से इसको आप ध्यान में रखें। विशेष रूप से इनमें से भी यदि मैं कहूं कि सबसे महत्वपूर्ण कौन सी है, तो इनमें से सबसे महत्वपूर्ण है ये Human rights and terrorism, इसको मत भूल जाना। अक्सर आपने देखा होगा लाल कृष्ण आडवाणी के द्वारा लिखी गई पुस्तक या अन्य किसी सांसद के द्वारा लिखी गई पुस्तक को बहुत हाईलाइट किया जाता है। शशि थरूर जी, इनकी पुस्तकें कई बार पूछी गई है। उसको आधार बनाकर आपको कह रहा हूं कि सुब्रमण्यम स्वामी जो कि भाजपा के सांसद है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। हालांकि पढ़नी सारी ही है, ऐसा कुछ नहीं है, चारों ही आप ध्यान रखें। इन चारों में से भी यदि आपको कहूं तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको दिलो दिमाग पर ज्यादा रखें। आइए अब मैं बात करूंगा कुछ व्यक्तित्व की। आपके सामने एक तस्वीर है, ये जो तस्वीर है ये अनीता आनंद की है। अनीता आनंद है इनका नाम, अनीता आनंद। अनीता के नाम से आपको ये तो पता लग गया होगा कि भारतीय मूल की है ये, लेकिन ये कनाडा में रहती है। इन्होंने बहुत बड़ी उपलब्धि प्राप्त की है। ये कनाडा की रक्षा मंत्री चुनी गई है। मुझे नहीं लगता कि आपको ये बताने की जरूरत है कि ये फैक्ट जो है एग्जाम में आने की कितनी ताकत रखता है। तो ध्यान रखना, भारतीय मूल की कनाडा नागरिक जिसे कनाडा की रक्षा मंत्री, डिफेंस मिनिस्टर चुना गया है। अब देखिए, कनाडा के बारे में आपको जानकारी मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी में पूरी देता हूं, इसलिए यहां ये जानकारी की इतनी आवश्यकता नहीं है। इस फैक्ट को ध्यान में रखें। जैसे कुछ बातें हैं उनको आप ले सकते हो। कनाडा जो है उत्तरी अमेरिका का देश है, ओटावा इसकी राजधानी है, टोरंटो सबसे बड़ा नगर होता है इसका, और इसके प्रधानमंत्री जो है ये जस्टिन ट्रूडो है। इसके अलावा इसकी जो मुद्रा है कैनेडियन डॉलर है। और यदि इसको ज्योग्राफिकल कंडीशन से जोड़ें तो हम ये कह सकते हैं कि सबसे लंबी समुद्री सीमा बनाने वाला देश है, विश्व का सबसे बड़ा देश है जो कि सबसे लंबी समुद्री सीमा बनाता है। इसके अलावा यदि हम एरिया की दृष्टि से देखें तो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है, पहले नंबर पर रशिया आता है। ये बातें हम जानते हैं, और नहीं जानते हैं तो जो बोली है उसको आप लिख सकते हो। मेन फैक्ट ये है, भारतीय मूल की कनाडा नागरिक जिसे कनाडा की रक्षा मंत्री चुना गया है। इस टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं एसएससी रेलवे में ज्यादा आते हैं। हालांकि वर्तमान एग्जाम जब हम देखते हैं तो इसी कोई जरूरी नहीं है, ये आरपीएससी यूपीएससी ये भी इसको पूछ सकता है। आइए, हमारा जो दूसरा व्यक्तित्व है ये है सुकमावती सुकर्णो।
Sukmawati Sukarno. Sukarno के नाम से कुछ याद आ रहा है आपको? ये जो है इंडोनेशिया के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर सुकर्णो की पुत्री है। ये डॉक्टर सुकर्णो की ये पुत्री है। देखिए होता क्या है, इंडोनेशिया ने रामायण पर डाक टिकट जारी किया था, वो क्वेश्चन आया था, हिंदू धर्म से संबंधित हो गया। और दूसरी बात ये होती है, इस क्वेश्चंस को, इस फैक्ट्स को जो मैंने आपको बताया है, उसका रीजन ये है कि भारत के पड़ोसी देशों में, अब इंडोनेशिया भी समुद्री सीमा से जुड़ा होता है, आप जानते हो कि सुमात्रा द्वीप और हमारा जो ग्रेट निकोबार, अंडमान निकोबार है, उसकी दूरी कम है, बीच में जो ग्रेट चैनल बन जाता है, हम पढ़ते हैं ज्योग्राफी में। तो समुद्री सीमा से जुड़ा हुआ भारत का एक पड़ोसी देश है ये। इस संबंध में आपको मैं एक और हिंट देना चाहूंगा, या आपको कह सकते हो कि एक निर्देश देना चाहूंगा कि हमारे पड़ोसी देशों में जो भी घटनाएं घटित होती है उसकी जानकारी आपको होनी चाहिए, ये आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होती है। तो ये क्यों चर्चा में है? ये इसलिए चर्चा में है कि इन्होंने इस्लाम धर्म को त्याग कर हिंदू धर्म अपनाया है, इस कारण से ये फैक्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो सुकमावती सुकर्णो, और ये जो राष्ट्रपति डॉक्टर सुकर्णो है, इनके बारे में आप भली भांति जानते हो। ये भारत के प्रथम गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 1950 को मुख्य अतिथि रहे हैं, चीफ गेस्ट रहे हैं। कई जगह हम इसको पढ़ते भी हैं। तो ये कुछ पुस्तकें और फैक्ट्स मैंने आपको बताए हैं। डॉक्टर सुकर्णो की जो पुत्री है सुकमावती सुकर्णो, इन्होंने धर्म परिवर्तन किया है। अनीता आनंद जो है, उन्होंने विश्व की राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, कनाडा की रक्षा मंत्री चुनी गई है। इसके अलावा 4 पुस्तकें मैंने आपको बताई है। 4 पुस्तकों में सुब्रमण्यम स्वामी की जो पुस्तक है वो सबसे महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी? यदि आपको अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करें। तो इसी उम्मीद के साथ आप सभी को आपके उज्जवल भविष्य के लिए बेस्ट ऑफ लक। नमस्कार।